सारे फाइनेंशियल थिंकर्स जैसे Robert Kiyosaki, Warren Buffett, Naval Ravikant, इन लोगों ने पैसिव इनकम पे काफ़ी इंफेसिस दिया है। पैसिव इनकम और एक्टिव इनकम की बातें यदि संक्षिप्त में करें तो वो सारे इनकम जो आपकी किसी एक्टिविटी के कारण इनकम जनरेट होता है वो एक्टिव इनकम होती है। जैसे आप यदि नौकरी कर रहे हैं तो सैलरी आपकी एक्टिव इनकम है, आप रिटायर्ड हैं तो पेंशन आपकी एक्टिव इनकम है, आप बिजनेस कर रहे हैं तो वो आपकी एक्टिव इनकम है। लेकिन पैसिव इनकम वो इनकम है जो कि आपने कोई एसेट क्रिएट कर दिया है या कोई ऑन गोइंग प्रोजेक्ट है और आपके कोई फर्दर एफर्ट्स के बिना यदि कोई इनकम जनरेट होती है तो वो पैसिव इनकम होती है। और इन फाइनेंशियल थिंकर्स जैसे मैंने बताया वॉरेन बफेट या नवल रविकांत या रॉबर्ट कियोसाकी, इन लोगों का कहना है कि यदि आप फाइनेंशियल इंडिपेंडेंस या फाइनेंशियल फ्रीडम की तरफ जाना चाहते हैं तो आपको एक्टिव इनकम के साथ पैसिव इनकम का होना बहुत ज़रूरी है। अब सवाल ये है कि यदि पैसिव इनकम हमको क्रिएट करना है तो निश्चित रूप से, जैसा कि मैंने पहले चर्चा की कि पैसिव इनकम क्रिएट करने के लिए कोई ना कोई एसेट क्रिएट करना होता है या कोई प्रोजेक्ट्स को इस्टेब्लिश करना पड़ता है जो ऑन गोइंग प्रोसेस से अपना, अपने आप ही बिना आपकी फर्दर एक्टिविटी के पैसिव इनकम क्रिएट करता रहे या, या रेवेन्यू जनरेट करता रहे। लेकिन जनाब इस एसेट बनाने के लिए या प्रोजेक्ट को इंस्टॉल करने के लिए, स्टार्ट करने के लिए हमें कुछ न कुछ रकम की ज़रूरत होती है। आज हम चर्चा करेंगे दो परिस्थितियों की। एक परिस्थिति में यदि आपके पास कोई सेविंग है, दूसरी परिस्थिति में आपके पास कोई सेविंग नहीं है, और इन दोनों ही परिस्थितियों में हमने माना कि आपकी उम्र तीस बत्तीस साल के आसपास है। सबसे पहले चर्चा करते हैं कि आपके पास कोई सेविंग नहीं है लेकिन आपको लगता है कि आप एक हज़ार रुपये हर माह आप इन्वेस्ट कर सकते हैं, तो आप एक हज़ार रुपये की एसआईपी कर दें। अब सवाल है कि एसआईपी किस सेगमेंट में, किस फंड में करें। तो चूंकि जैसे मैंने बताया कि आपकी उम्र तीस बत्तीस साल है, आपके पास लंबा समय है, तो हमने थोड़ा सा रिस्क भी लिया और थोड़ा सा अधिक रिटर्न भी चाहा, तो उसके लिए हमने midcap को शॉर्टलिस्ट किया हुआ है। midcap सेगमेंट में हमें इन्वेस्ट करना है और midcap सेगमेंट में हमने तीन फंड को शॉर्टलिस्ट किया है, मोतीलाल ओसवाल midcap, एडलवेसिस का midcap और इन्वेस्को का midcap. इस पर आगे चर्चा करने के पहले बता दूं मैं कि मैं किसी फंड का प्रमोशन नहीं करता हूं, ये मैंने शॉर्टलिस्ट किया है अपने एनालिसिस के बेसिस पे। और यदि आप एक हज़ार रुपये एसआईपी में इन्वेस्ट करेंगे, लेकिन एसआईपी में इन्वेस्ट करने के पहले एक निर्णय आपको लेना पड़ेगा कि आपको रेगुलर प्लान में करना है या Direct Plan में करना है, क्योंकि दोनों प्लान में करने में जो कॉर्पस बनेगा दस वर्षों के बाद उसमें काफ़ी अंतर आता है। यदि आप Direct Plan में करते हैं मोतीलाल ओसवाल में, तो आपके दस वर्षों के बाद एक हज़ार रुपये की एसआईपी चार लाख तिरपन हज़ार बन जाती है, जबकि रेगुलर प्लान में यही चार लाख बाईस हज़ार बनती है। एडलवेसिस midcap में करेंगे तो दस वर्षों में Direct Plan में चार लाख तेरह हज़ार के आसपास बनेगी और रेगुलर प्लान में ये तीन लाख अस्सी हज़ार के आसपास बनेगी। और इन्वेस्को midcap में यदि एक हज़ार की एसआईपी अगले दस वर्षों के लिए करते हैं तो Direct plan में ये तीन लाख तिरानवे हज़ार के आसपास बनेगी और रेगुलर प्लान में ये तीन लाख उनसठ हज़ार के आसपास बनेगी। तो आप इसके बेसिस पे अपने फाइनेंशियल विजडम के हिसाब से पहले निर्णय ले लें कि आप Direct Plan में करेंगे या रेगुलर प्लान में। ये बातें तो एसआईपी और 10 वर्षों के बाद आपके दोनों ही केस में कम से कम साढ़े तीन चार लाख के आसपास का कॉर्पोरेट कॉर्पस बन जाएगा। दूसरी परिस्थितियों की चर्चा करते हैं जिसमें हमने माना कि आपके पास एक लाख रुपए की सेविंग है, तो आप एसआईपी के बदले उस एक लाख रुपए को जो फंड की चर्चा हमने की, मोतीलाल ओसवाल का midcap, इन्वेस्को का midcap और एडलवेसिस का midcap, इसको यदि आप डायरेक्ट और रेगुलर प्लान जो आपके फाइनेंशियल विजडम के हिसाब से आप चूज करेंगे उसमें यदि इन्वेस्ट कर देंगे अगले दस वर्षों के लिए, मोतीलाल ओसवाल के Direct Plan में ये रकम बन जाएगी सात लाख तीन हज़ार के आसपास, जबकि रेगुलर प्लान में ये बनेगी छः लाख तेईस हज़ार के आसपास। इसी हिसाब से यदि हम एडलवेसिस में Direct Plan में इन्वेस्ट करते हैं तो ये बनेगी छः लाख इकतालीस हज़ार और रेगुलर प्लान में बनेगी पाँच लाख पैंसठ हज़ार और इन्वेस्को में Direct Plan में ये रकम बन जाएगी करीब छः लाख के आसपास, जबकि रेगुलर प्लान में ये पाँच लाख तेरह हज़ार के आसपास बनेगी। आपने देखा कि एक हज़ार के एसआईपी की तो आपकी रकम चार लाख साढ़े साढ़े तीन चार लाख के आसपास बन रही थी और यदि आपने लमसम एक लाख रुपए दस वर्षों के लिए इन्वेस्ट की तो आपके इन्हीं फंड्स में से छः और सात लाख के बीच का बनता है, डिपेंडिंग अपॉन कि आप रेगुलर प्लान में कर रहे हैं कि Direct Plan में। जनाब मैं बार बार रेगुलर प्लान Direct Plan की बातें करता हूँ, इसके बारे में यदि आपको जानकारी है तो अच्छी बात है। यदि आप इसके बारे में और जानकारी चाहते हैं तो आप हमारे प्लेलिस्ट में जाके इसके बारे में और जानकारी ले सकते हैं। अब इस कॉर्पस को जो कि मैं Direct Plan और रेगुलर प्लान में क्रिएट हुआ दस वर्षों के बाद सात लाख और छः लाख, इस फंड को हमने largcap के फंड में डाल दिया, कुछ ऐसे फंड में जिसका कम से कम रिटर्न 14 परसेंट है और इस इस तरह के फंड को शॉर्टलिस्ट करना बहुत मुश्किल नहीं होगा। और इसमें हमने एक प्लान SWP यानी सिस्टमेटिक विड्रॉल प्लान का मैंडेट दे दिया और, और इस मैंडेट में मेंशन किया कि जिस महीने हमने इस फंड में सात लाख और छः लाख रुपया डालें उसके अगले महीने से हमें सात हज़ार पाँच सौ रुपये हर महीने मेरे खाते में पैसिव इनकम के रूप में मिल जाए। तो ये परिस्थितियाँ यदि अगले दस साल तक चलती हैं तो डायरेक्ट के केस में तो आपने दस वर्षों में नौ लाख रुपए विड्रॉ किए और डायरेक्ट के केस में ये रकम जो आपके खाते में बचती है वो सात लाख पैंतालीस हज़ार बचती है, जबकि रेगुलर के केस में ये रकम चार लाख साठ हज़ार बचती है। इसका मतलब आप देखिए रेगुलर डायरेक्ट का फ़र्क क्या हो रहा है कि डायरेक्ट वाले में सात हज़ार पाँच सौ अगले दस वर्षों में नौ लाख रुपए विड्रॉ किए दोनों ही केस में, तो डायरेक्ट में जो पैसे जो कॉर्पस बचेंगे पैसे विड्रॉ करने के बाद वो होंगे सात लाख पैंतालीस हज़ार और रेगुलर के केस में जिसमें आपने छः लाख ही डाले थे उसमें चार लाख साठ हज़ार बचेंगे। अब यदि बात करें बीस वर्षों में तो जनाब 20 वर्षों में फंड विड्रॉ करेंगे हम 18 लाख, लेकिन डायरेक्ट में 18 लाख विड्रॉ करने के बाद भी आपको नौ लाख चौदह हज़ार रुपये बचेंगे, जबकि रेगुलर प्लान में जिसमें आपने 6 लाख रुपए इन्वेस्ट किए थे वो आपको पूरे 20 साल सात हज़ार पाँच सौ रुपये नहीं ले पाएंगे, बल्कि ये 18 वर्षों के बाद ये रकम एग्जॉस्ट हो जाएगी। वहीं यदि Direct Plan में हमने 30 साल तक लगातार हमने सात हज़ार पाँच सौ रुपये विड्रॉ किए तो 30 वर्षों के बाद हमने 27 लाख रुपए विड्रॉ किए और उसके बाद भी जो कॉर्पस बचा होगा मेरा वो पंद्रह लाख बयालीस हज़ार के आसपास बचा होगा। इस इलस्ट्रेशन से एक बात तो स्पष्ट हो गई कि पैसिव इनकम जनरेट करने के लिए आपको काफ़ी अमीर होना ज़रूरी नहीं है, बल्कि छोटे-छोटे फंड से भी आप एसेट क्रिएट कर सकते हैं और उस एसेट को यदि SWP यानी सिस्टमेटिक विड्रॉल प्लान में इन्वेस्ट कर देते हैं तो आपको पैसिव इनकम क्रिएट होगा। और दूसरी सबसे इंपॉर्टेंट बात जो हमने एग्जाम्पल लिया हुआ था यहाँ कि एक लाख रुपए आपने 10 वर्षों के लिए इन्वेस्ट किया midcap में और 10 वर्षों के बाद रेगुलर प्लान में आपके एवरेज 6 लाख रुपए क्रिएट होते हैं, जबकि Direct Plan में ये 7 लाख होते हैं। और इन दोनों ही फंड्स को यदि हम फर्दर किसी largcap सेगमेंट में जहाँ के 14% का रिटर्न मिलने की संभावना है उसमें यदि इन्वेस्ट करें तो रेगुलर प्लान 18 और उसके बाद सात हज़ार पाँच सौ रुपये हर महीने निकालें तो रेगुलर प्लान 18 वर्षों के बाद एग्जॉस्ट हो जाएगा, पूरा जीरो हो जाएगा, जबकि Direct Plan में 30 वर्षों तक, 30 वर्षों या उससे आगे तक सात हज़ार पाँच सौ रुपये निकालते रहेंगे, उसके बाद भी कॉर्पस बचेगा और ये 30 वर्षों के बाद ये कॉर्पस बचेगा पंद्रह लाख बयालीस हज़ार। तो जनाब दो चीज़ें, पहली चीज़ ये कि छोटे फंड से यदि आप, आप निम्न वर्गीय श्रेणी में आते हैं या मध्यम वर्गीय श्रेणी में आते हैं तो आप ये चिंता ना करें कि आपकी पैसिव इनकम क्रिएट नहीं हो सकती है, बिल्कुल हो सकती है। और दूसरी बातें जो सबसे इंपॉर्टेंट हैं कि जब इसको इन्वेस्ट करें mutual fund में तो ये फाइनेंशियल विजडम के विचार से सोचें आप कि आपको Direct Plan लेना है या रेगुलर प्लान, लेकिन ये देखना पड़ेगा कि दोनों में जो कॉर्पस का फ़र्क है उसके बदले आपको Direct Plan उससे कमीशन एजेंट या ब्रोकर या एडवाइजर जो भी है वो आपको असिस्ट करते हैं। लेकिन आपको निर्णय ये लेना है कि जितना असिस्टेंस देते हैं वो उस असिस्टेंस के एवज में जितने कम कॉर्पस, जितने लॉस आपको होता है वो क्या लॉस सहना मुनासिब है, ये निर्णय आप खुद लें। Thank you.